अब इस वक्त में जब हर तरफ कुरोना ने देश में तमाम दिक्कतें और परिशानी खड़ी कर रखी है तो वहीं इस वाइरस के खिलाफ जंग में हर भारतिय अपना-पना सहयोग दे रहा है अब इस कड़ी में केंद्रे जल शक्ती मंत्री गजेंदर सिंख शेखावत की पतनी नौननंद कवर ने लोगों के लिए मास्क बनाने का बीड़ा उठाया है नौननंद कवर स्विम घर पर मास्क बना रही है और इने इस काम में अपने बच्चों का सहयोग भी मिल रहा है इस बारे में नौननंद कवर कहती हैं कि जब शुरूआत में कोरोना वाइरस को लेकर खबरें आनी शुरू ही तो विशेशग्यों का कहना था कि संक्रमित व्यक्ती मास्क लगाए सभी को मास्क लगाने की ज़रूरत को डॉक्टर एक तरह से नकार रहे थे लेकिन कुछ दिन पहले उन्हें चेक गन राज्य का एक वीडियो मिला चेक गन राज्य के एक्सपर्ट ने पाया कि केवल संक्रमित नहीं यदि सभी लोग मास्क लगाएं तो करोना वाइरस के संक्रमन को काफी हद तक रोगा जा सकता है वहाँ के एक्सपर्ट ने यह भी पाया कि ना केवल खांसने बलकि सांस लेने के दोरान भी संक्रमित व्यक्ति दूसरे को पर भावित करता है इसके साथ ही नौनंद कमर कहती हैं कि इटली, स्पेन, ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी समेथ योरोप के देशों में जहां सिती बेकाबू हो रही है वहीं चेक गनराज्ये ने अपने यहां करोना वाइरस को काफी हद तक नियंद कर रखा है और इसी के मद्दे नजर उन्होंने स्वेम मास्क बनाने का निर्णे लिया धन्यवाद